मत सोच कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता। हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता। जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं, उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है पंद्रह सितंबर और देखेंगे आज के पूरे अठारह करेन्ट अफेयर्स के क्वेश्चंस, साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में क्वेश्चन पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको वीकली, मंथली और डेली पीडीएफ फाइल्स, साथ ही काफ़ी सारे नोट्स भी आपको प्रोवाइड करता हूँ। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो लिंक पे क्लिक करके जरूर ज्वाइन कर लें। मैं Unacademy पर पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, ठीक है। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बगल में घंटी है बेल आइकन उसको जरूर ऑन कर लें, ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी तरह करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे दोस्तों, ठीक है। दोस्तों, मैं आज से अपने चैनल पर एक नया कॉन्टेस्ट स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसका नाम है पाँच सवालों का जवाब दो और फ्री पीडीएफ जी के नोट्स आप पा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले करना क्या होगा इस आपको कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए, तो पूरा वीडियो सबसे पहले आपको देखना होगा, क्योंकि मैं इसी वीडियो के बीच में आपसे जो है तो वो पाँच सवाल पूछूँगा। रैपिड फायर क्वेश्चन होंगे, जिसका भी सबसे बेस्ट और यूनिक आंसर होगा उसको मैं ईमेल करके वो जीके के हैंड रिटन नोट्स जो प्रोवाइड कराऊंगा। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा। उसके साथ साथ पार्टिसिपेट करने के लिए कुछ और रूल्स हैं, आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप में, ठीक है। तो आप प्लीज़ कॉन्टेस्ट में आप सपो-, पार्टिसिपेट करिएगा और बताइएगा आपको कॉन्टेस्ट कैसा लगा। जिसका भी सबसे बेस्ट और यूनिक आंसर रहेगा, डिटेल में जिसका आंसर रहेगा उसका मैं कमेंट पिक करूंगा और उन्हीं को मैं जो तो पीडीएफ फाइल्स ईमेल द्वारा सेंड कर दूंगा। तो आप इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट जरूर करिएगा दोस्तों। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। भारत के अगले मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के जो अगले चीफ जस्टिस के रूप में नियुक्त किया गया है न्यायमूर्ति रंजन गोगोई को। देखिए आपको बता दें कि जो भारत के राष्ट्रपति हैं न्यायमूर्ति रंजन गोगोई को भारत के अगले न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है, वेंकैया नायडू द्वारा। और आपको बता दें कि वर्तमान मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा की सेवानिवृत्ति के बाद तीन अक्टूबर दो हज़ार अठारह को मुख्य न्यायाधीश का पद ग्रहण करेंगे, ठीक है, न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा के स्थान पर जो तो ग्रहण करेंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि न्यायमूर्ति गोगोई हैं दोस्तों, 1978 में वकील के रूप में नामांकित किया गया था। उन्होंने संवैधानिक कराधान और कंपनी मामलों पर गुवाहाटी उच्च न्यायालय में अभ्यास किया था और उन्हें 28 फरवरी 2001 को गुवाहाटी उच्च न्यायालय का स्थायी न्यायाधीश नियुक्त किया गया था, ठीक है। यहाँ पे बात करें हीरालाल जे कानिया की, तो स्वतंत्र भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे?
तो ये थे न्यायमूर्ति हीरालाल जयकिशुंदस कानिया, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, स्वतंत्र भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश। तो न्यायमूर्ति हीरालाल जयकिशुंदस कानिया, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सुप्रीम कोर्ट के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। भारत की जो न्यायिक व्यवस्था दोस्तों इकहरी और एकीकृत है, जिसके सर्वोच्च शिखर पर भारत का उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट दिल्ली में स्थित है। इसके अलावा जो उच्चतम न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान है वो भारतीय संविधान के आर्टिकल 124 में किया गया है। और वर्तमान में जो है तो उच्चतम न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश तथा तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं, ठीक है। एक चीफ जस्टिस तथा तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं और इन न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है, ठीक है। और आपको बता दें कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित नहीं है और एक बार नियुक्ति होने के बाद अवकाश ग्रहण करने की जो आयु सीमा है वो है पैंसठ वर्ष। इसके अलावा यहाँ पे एक क्वेश्चन आपको बता दें कि जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा लाया गया तब भारत के मुख्य न्यायाधीश थे पी एन भगवती, ठीक है, पी एन भगवती। वर्तमान में जो भारत में हाई कोर्ट है दोस्तों वो है ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। तो पूरा वीडियो देखिएगा, आज आपको कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है, ठीक है। किसी भी समय मैं आपसे पांच सवाल पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देकर आप पीडीएफ, जीके की पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स आपको जो है तो पा सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेशनल स्कॉलरशिप मोबाइल को किसने लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में नेशनल स्कॉलरशिप मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है मुख्तार अब्बास नकवी, ठीक है। आपको बता दें केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने नई दिल्ली में देश की पहली नेशनल स्कॉलरशिप मोबाइल ऐप यानी एनएसपी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। और यह national scholarship portal mobile app निर्धन एवं कमजोर तबकों के छात्रों को एक सुगम, आसान और बाधा मुक्त छात्रवृत्ति प्रणाली सुनिश्चित करेगी। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि सभी छात्रवृत्तियां नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के माध्यम से प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण यानी डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के तहत ज़रूरतमंद छात्रों के बैंक खातों में सीधे दी जा रही है और जिससे यह सुनिश्चित किया गया है कि दोहराव एवं राजस्व चोरी की कोई गुंजाइश न रहे, ठीक है। तो नेशनल स्कॉलरशिप मोबाइल को किसने लॉन्च किया है? केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के जो मंत्री हैं मुख्तार अब्बास नकवी, ठीक है, मुख्तार अब्बास नकवी, ठीक है। दोस्तों यदि आप रेलवे ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा एक बुक तैयार की गई पीडीएफ फाइल है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। मात्र तीस रुपये की बुक है, रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सत्रह सितंबर से ग्रुप डी के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, उसमें रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छा मटेरियल दिया गया है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप उस बुक को परचेज कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जी ट्वेंटी व्यापार और निवेश मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो हाल ही में जी ट्वेंटी व्यापार और निवेश मंत्री स्तरीय बैठक आयोजित की गई है अर्जेंटीना में। आपको बता दें कि वाणिज्य और उद्योग मंत्री जो हैं सुरेश प्रभु ने अर्जेंटीना के मार डेल प्लाटा में जी ट्वेंटी व्यापार और निवेश मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लिया है और बैठक में वैश्विक वाणिज्य और नई औद्योगिक क्रांति को बढ़ावा देने के लिए बढ़ती सुरक्षावाद चुनौतियों सहित कई मुद्दों पर चर्चा की गई है। इसके अलावा आपको बता दें जी ट्वेंटी के सदस्यों में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, इंडोनेशिया, इटली, जापान, कोरिया गणराज्य, मैक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यूके, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोपीय संघ शामिल हैं। ठीक है, यहाँ पे बात करें अगर अर्जेंटीना की तो कैपिटल है ब्यूनस आयर्स और करेंसी है अर्जेंटीना पेसो। ठीक है, अर्जेंटीना करेंसी क्या है? पेसो। अब दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा जी ट्वेंटी के बारे में आपको बता देते हैं। Group twenty, group of twenty, देखिए जो जी ट्वेंटी है वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स का समूह है, जो कि विश्व की 20 प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंकों गवर्नर्स का एक संगठन है। स्थापना हुई थी 1999 में, ठीक है, 1999 में जी ट्वेंटी की स्थापना हुई थी। और जो इसके चेयरमैन है वो अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट मैर्सियो मैक्री, ठीक है। तो जी ट्वेंटी व्यापार और निवेश मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित की गई? अर्जेंटीना में। अर्जेंटीना के जो है तो कहाँ पे? मारे डेल प्लाटा में, ठीक है, मार डेल प्लाटा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू किन तीन देशों की यात्रा कर रहे हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, सार्बिया, माल्टा और रोमानिया। ठीक है, आपको बता दें उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू सार्बिया, माल्टा और रोमानिया के तीन देशों की यात्रा पर जाएंगे। इस सात दिवसीय यात्रा के दौरान जो नायडू जी हैं पहले सार्बिया पहुंचेंगे और वहां देश के जो प्रमुखों से मिलेंगे। और उपराष्ट्रपति की देशों की यात्रा के दौरान कृषि और पर्यटन के क्षेत्र में कई समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए जाने की उम्मीद है। इसके अलावा अपनी यात्रा के दूसरे चरण में श्री नायडू जो माल्टा पहुंचेंगे, वहां देश के प्रमुखों से मिलेंगे और पारस्परिक हित के मुद्दों पर चर्चा करेंगे। और अंतिम चरण में दोस्तों उपराष्ट्रपति रोमानिया जाएंगे। अब यहाँ पे तीनों देशों के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। सार्बिया की बात करें तो सार्बिया की जो करें राजधानी है, कैपिटल है, वो है बेलग्रेड। करेंसी है सार्बियाई दिनार। ठीक है, सार्बिया की कैपिटल क्या है? बेलग्रेड, और करेंसी है सार्बियाई दिनार। बात करें माल्टा की तो माल्टा की दोस्तों यहाँ पे एक राजधानी है वो है वालेटा और करेंसी है यूरो। बात करें यहाँ पे रोमानिया की तो रोमानिया की राजधानी है बुखारेस्ट और करेंसी है रोमानियाई लियू। ठीक है, तो उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी किन तीन देशों की यात्रा कर रहे हैं? कर रहे हैं सार्बिया, माल्टा और रोमानिया। ठीक है दोस्तों, मैं आज से आपके लिए जो तो 18 क्वेश्चन लेकर आया हूँ। इससे पहले मैं 14 क्वेश्चन लेकर, क्योंकि आप लोग कमेंट करते बहुत कम क्वेश्चन थे, आज से मैं आपके लिए जो तो इतने सारे क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ। कैसा लगा ये वीडियो, इतना सारा क्वेश्चन आपको, अब हमारा फीडबैक आप जरूर दें आप हमें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है I S S F world championship में उदयवीर सिंह ने कौन सा पदक जीता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है स्वर्ण पदक जीता इन्होंने। आपको बता दें सोलह वर्षीय उदयवीर सिंह ने दक्षिण अफ्रीका में विश्व शूटिंग चैंपियनशिप में एकल जूनियर पुरुषों की 25 मीटर पिस्तौल स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है। और उन्होंने बता दें दोस्तों कि टीम स्वर्ण जीत में भारत का नेतृत्व किया और सिंह जो है अमेरिका के हेनरी लेवरेट और कोरियाई ली जैक्यून से आगे निकलते हुए व्यक्तिगत प्रतियोगिता में पाँच सौ सतासी अंक के साथ स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, और यहाँ पे बात करें दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल और करेंसी दक्षिण कोरियाई वॉन। ठीक है, दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल और करेंसी वॉन। तो I S S F world championship में उदयवीर सिंह ने कौन सा पदक जीता? इन्होंने जीत लिया गोल्ड मेडल। और इन्होंने 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में जीता, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जुलाई में औद्योगिक उत्पादन विकास सूचकांक में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 6.6 परसेंट। आपको बता दें, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार विनिर्माण क्षेत्र द्वारा अच्छे प्रदर्शन और पूंजीगत वस्तुओं और उपभोक्ता टिकाऊ वस्तुओं के उच्च प्रदर्शन के कारण औद्योगिक उत्पादन सूचकांक में 6.6 परसेंट की वृद्धि की गई है। ठीक है, वृद्धि हुई है। इसके अलावा यहाँ पे बात करें अगर भारत के वर्तमान वित्त मंत्री कौन है? अरुण जेटली वर्तमान भारत के वित्त मंत्री। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें जुलाई में जारी किए गए सेवन परसेंट के अस्थायी अनुमान से जून के लिए आईआईपी यानी औद्योगिक उत्पादन सूचकांक में नीचे संशोधित ही थी और अप्रैल जुलाई की अवधि में आईआईपी वृद्धि वर्ष पूर्व 1.7 की तुलना में 5.4 परसेंट थी। ठीक है, तो जुलाई में औद्योगिक उत्पादन विकास सूचकांक में कितने परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई है? ये हुई है 6.6 परसेंट। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला जनजातीय पर्यटन सर्किट कहाँ शुरू हुआ है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है छत्तीसगढ़ में। आपको बता दें कि पर्यटन राज्य मंत्री केंद्रीय जो जे अल्फोंस जी हैं, छत्तीसगढ़ में तेरह पर्यटन स्थलों को जोड़ने वाली देश की पहली ट्राइबल सर्किट परियोजना का उद्घाटन किया है। ठीक है, इस परियोजना को फरवरी 2016 में पर्यटन मंत्रालय ने निन्यानवे ninety nine point two one crore के साथ स्वीकृति दी थी। आपको बता दें कि परियोजना को देश में विषयगत सर्किट के विकास के लिए 2014-15 में योजनाबद्ध और प्राथमिकता पूर्वक शुरू किया गया और पर्यटन मंत्रालय की स्वदेश दर्शन योजना के तहत लागू किया गया था। ठीक है, और बात करें यहाँ पे छत्तीसगढ़ की तो मुख्यमंत्री हैं रमन सिंह और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। देश का पहला जनजातीय पर्यटन सर्किट कहाँ शुरू हुआ है? छत्तीसगढ़ में। ठीक है, जो केंद्रीय पर्यटन राज्य मंत्री हैं के जे अल्फोंस ने जो तो ये यह परियोजना शुरुआत की है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है। अब देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पर रैपिड फायर क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। पूरे पाँच क्वेश्चन है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको, डायरेक्ट आंसर लिखना है और सबसे यूनिक और बेस्ट आंसर लिखना है। भारत किस वर्ष तक अंतरिक्ष में अंतरिक्ष यात्री भेजेगा? दूसरा क्वेश्चन है, एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर निम्नलिखित में से कौन है? अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? फिफ्थ क्वेश्चन है, एशियाई खेलों के इतिहास में कुश्ती में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? वन लाइनर क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आप डेली वीडियोस देखते हो तो आप, आपको आंसर पता होगा। कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, रैपिड फायर है क्योंकि आपको इसमें free PDF file, hand written notes मिलने वाले हैं। और मैं बता दूं जिसका भी बेस्ट आंसर रहेगा यूनिक और डिटेल के साथ कि अंतरिक्ष विभाग के बारे में कब गया था, और एशियाई खेलों के बारे में सारी डिटेल के साथ आपको लिखना है। जिसका भी बेस्ट आंसर रहेगा मैं पिकअप करूँगा कल उस विनर्स को जो है तो मैं PDF file hand written note GK की प्रोवाइड करूँगा, सेंड करूँगा, ठीक है। तो पार्टिसिपेट जरूर करिएगा दोस्तों, सभी लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। प्रतिवर्ष हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है दोस्तों चौदह सितंबर को, ठीक है। देखिए आपको बता दें दोस्तों, हिंदी दिवस चौदह सितंबर को मनाया जाता है क्योंकि इस दिन उन्नीस सौ उनचास में भारत की संविधान सभा ने देवनागरी लिपि में लिखने हिंदी को भारत गणराज्य की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया था। आपको बता दें कि भारतीय संविधान के आर्टिकल 343 के तहत 26 जनवरी 1950 को देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया था। इसके अलावा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस दिन को देश में हिंदी दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी और भारत की 22 अनुसूचित भाषाएं, जिनमें से दो हिंदी और अंग्रेजी आधिकारिक तौर पर भारत सरकार के स्तर पर उपयोग की जाती, ठीक है। आपको बता दें कि हिंदी 250 मिलियन लोगों द्वारा मूल भाषा के रूप में बोली जाती है और यह दुनिया में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा है। पहला हिंदी दिवस मनाया गया था 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। तो प्रतिवर्ष हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को। दोस्तों अगर यहाँ पे बात करें 5 सितंबर की, तो प्रतिवर्ष 5 सितंबर को मनाया जाता है शिक्षक दिवस, ठीक है, शिक्षक दिवस। अगर बात करें 8 सितंबर की, तो विश्व साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष 8 सितंबर को मनाया जाता है। बात करें 27 सितंबर की, तो विश्व पर्यटन दिवस और, ठीक है, विश्व पर्यटन दिवस जो है तो 27 सितंबर को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय हॉकी टीम के कप्तान ने 12 सितंबर 2018 को सेवानिवृत्ति की घोषणा की है? इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी सरदार सिंह। किसने? सरदार सिंह ने। आपको बता दें दोस्तों कि 12 सितंबर 2018 को भारत के पूर्व हॉकी कप्तान जो सरदार सिंह ने अपने शानदार कैरियर पर सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी और सरदार ने कहा है कि उन्होंने अठारहवें एशियाई खेलों में निराशाजनक प्रदर्शन के बाद निर्णय लिया है, जहां भारत अपने खिताब की रक्षा करने में विफल रहा और कांस्य पदक के साथ लौट आया है, ठीक है। तो राइट आंसर है option C Sardar Singh. Question number दसवां है, सितंबर 2018 में किस राज्य ने ई सिगरेट की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है? Correct answer option C Tamil Nadu. आपको बता दें तमिलनाडु गवर्नमेंट ने तत्काल प्रभाव से ई सिगरेट यानी इलेक्ट्रॉनिक निकोटीन वितरण प्रणाली या ई एन डी एस की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने का आदेश पारित कर दिया है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने 3 सितंबर को एक सरकारी आदेश को पारित किया और तत्काल प्रभाव से ई सिगरेट पर प्रतिबंध लगा दिया है। क्वेश्चन नंबर 11 है, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाल ही में किस मुस्लिम समुदाय के कार्यक्रम में शिरकत की है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दाऊदी बोहरा समुदाय। प्रधानमंत्री मोदी जी इंदौर में दाऊदी बोहरा समुदाय के धर्मगुरु सैयदना मुफल मुफद्दल सैफुद्दीन से मुलाकात की, ठीक है, सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन से। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, अमेजन के सीईओ का क्या नाम है जिन्होंने बेघर लोगों और स्कूली बच्चों की मदद के लिए 14,400 करोड़ रुपए दान करने की घोषणा की है?
Correct answer option C, Jeff Bezos. ठीक है, आपको बता दें दोस्तों कि अमेजन के सीईओ जेफ बेजोस बेघर लोगों के लिए स्कूली बच्चों की मदद के लिए चौदह हज़ार चार सौ करोड़ रुपए का डोनेट करेंगे, यानी दो अरब डॉलर। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के हाई कोर्ट ने सभी सरकारी स्कूलों में सीसीटीवी लगाने हेतु मंजूरी प्रदान की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, दिल्ली। ठीक है, आपको बता दें दिल्ली सरकारी स्कूलों की कक्षाओं में सीसीटीवी कैमरा लगाने पर स्टे लगाने संबंधी याचिका को हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। इससे दिल्ली सरकार को सभी स्कूलों में सीसीटीवी लगाने की अनुमति प्राप्त हो गई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने सभी सरकारी कार्यों के लिए इलेक्ट्रिक कारों के प्रयोग की शुरुआत की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, झारखंड। आपको बता दें कि एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड द्वारा झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड को सौंपे गए इलेक्ट्रॉनिक वाहनों से राज्य में इलेक्ट्रॉनिक कारों की पहली बार शुरुआत की गई और इन कारों को राज्य के ऊर्जा विभाग द्वारा खरीद लिया गया है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, केंद्र सरकार द्वारा डेयरी प्रसंस्करण एवं अवसंरचना विकास कोष योजना क्रियान्वयन चौदह राज्यों से बढ़ाकर कितने राज्य कर दिया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए अठारह। केंद्रीय कृषि एवं विकास कल्याण मंत्री जो है दोस्तों राजा राधा मोहन सिंह ने नई दिल्ली में डेयरी आधारभूत संरचना विकास निधि का शुभारंभ किया और योजना का क्रियान्वयन चौदह राज्यों से बढ़ाकर अठारह राज्य कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, किस देश की कैबिनेट ने हिंदू मंदिरों में पशु बलि पर प्रतिबंध लगाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी श्रीलंका। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, किस देश के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को नशीले पदार्थ के उत्पादन और उनके परागमन यानी ट्रांजिट वाले 21 बड़े देशों की सूची में डाला है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमेरिका। ठीक है, देखिए अमेरिका के जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारत के नशीले पदार्थ के उत्पादन उनके परागमन यानी ट्रांजिट वाले इक्कीस बड़े देशों की सूची में डाला है और इस सूची में Pakistan, Afghanistan, Myanmar, Venezuela, Mexico और कोलंबिया भी शामिल हैं। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्र सरकार ने सूखा राहत के रूप में किस राज्य के लिए 150 करोड़ रुपए से अधिक की अतिरिक्त सहायता को मंजूरी दी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए यूपी। ठीक है, आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने सूखा राहत के रूप में यूपी के लिए 150 करोड़ रुपए से अधिक की अतिरिक्त सहायता को मंजूरी दी है। ठीक है, तो ये थे आज के अठारह क्वेश्चन। अब देख लेते हैं कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था एच डी एफ सी लाइफ ने किसे एम डी और सी के रूप में नियुक्त किया है? करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी विभा पडलकर। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का क्वेश्चन क्या है। आज का सवाल, सैमसंग ने दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल अनुभव केंद्र किस शहर में खोला है? ऑप्शन आपके सामने देख दे रखे हैं, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा और आज का जो हमारा कॉन्टेस्ट है उसमें पार्टिसिपेट जरूर करिएगा। यदि आपको पीडीएफ फाइल्स जीके के हैंड रिटन पीडीएफ फाइल्स तो प्राप्त करने हैं, प्लीज़ कमेंट करिएगा और आपको ये हमारा कंटेस्ट कॉन्टेस्ट कैसा लगा आप फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, मैं आपके फीडबैक का इंतज़ार करूँगा, ठीक है। प्लीज़ वीडियो लाइक और शेयर करिएगा इस वीडियो को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दिए। डेली आप मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें दोस्तों। तो मिलते हैं कल की वीडियो के साथ, और विनर का नाम भी कल अनाउंस करूँगा, तो कल की वीडियो ज़रूर देखिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, माता पिता का नाम रोशन करिए, पढ़िए लिखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।